Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। आज के एपिसोड में गोरा जी के छोटे भाई सामशिवराव के शादी के बारे में बताऊंगी। इस अध्याय को समाप्त करने से पहले मुझे आपसे एक बात बतानी है। वह है हमारे देवर साम्बशिवराव का विवाह। साम्बशिवराव बचपन से ही गोरा जी से प्रभावित होकर हमारे बड़े बेटे के समान था। उन दिनों हम सब मिलकर काकीनाडा में ही रहते थे, इसलिए उनका बचपन मेरे ही पास बीता। हमारे बंदर आ जाने के बाद भी वह हर छुट्टियों में हमारे पास आया करता था। उसने काकीनाडा के आर आर कॉलेज में अंग्रेजी में बी ए पास किया था। उस पर गोरा जी का प्रभाव इतना था कि उसके अध्यापक गोरा जी से बताते कि वह अंग्रेजी साहित्य से जुड़े लेख लिखते समय कहीं पर भी भाग्य और किस्मत जैसे शब्दों का प्रयोग ही नहीं करता था। गोरा जी उनका अंतर्जातीय विवाह करना चाहते थे, परंतु हमारे ससुर जी इसको स्वीकार न कर दूसरी शाखा एवं विधवा विवाह की स्वीकृति दी। इसलिए जब इस बात की चर्चा घर में चल रही थी, तब गोरा जी को जेल में परिचित मलरादि शिवरामैया शास्त्री जी ने कभी बताया था कि उनकी एक विधवा बहन है और हमारा परिवार कट्टर सांप्रदायिक होने के बावजूद हम भाई अपनी बहन का पुनर्विवाह करवाना चाहते हैं। इसलिए गोरा जी ने पूछताछ कर जानकारी प्राप्त की। मल्लादी जी उयूरी के पास कनकवल्ली अग्रहारम के हैं। वे पांच भाई और तीन बहनें हैं। सभी भाई राष्ट्रीय भाव और समाज सुधार की सोच रखने वाले हैं। उनकी बड़ी बहन विधवा थी। उस समय सभी भाई छोटे होने के कारण उनके पुनर्विवाह के बारे में नहीं सोचा था। अब राष्ट्रीय आंदोलन और उच्च शिक्षा के प्रभाव के कारण बहन को किसी भी प्रकार का अन्याय न होने देने की भावना उन भाइयों में उत्पन्न हो गई। गोरा जी ने शिवराम शास्त्री जी को बुलाकर सारा विवरण लेकर काकीनाडा पत्र लिखा। हमारे सास ससुर ने खुश होकर जवाब लिखा कि हमारा लड़की को देखने की आवश्यकता नहीं है, सामशिवराव आएगा और मैं लड़की को देखकर पसंद करे काफ़ी है। मेरे ऊपर उनका विश्वास और प्रेम को देखकर मुझे आश्चर्य तो नहीं हुआ, परंतु अत्यंत खुशी हुई। शिवराम शास्त्री जी अपनी बहन हेमावती को लेकर मुदनूरू आए। वह बहुत चालाक लड़की हैं और संगीत भी जानती हैं। वेद, उपनिषद, दर्शन शास्त्र भी पढ़ी हैं। खुद गीत रचना करती हैं।
आंख नाक की भी अच्छी है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि वह हंसमुख और मिलनसार हैं। मुझे देखते ही पसंद आ गई। सामसेवराव ने भी तुम्हारी मर्जी भाभी कहते हुए शर्मा कर अपनी सहमति दे दी। हैमावती ने लवणम और मनोरमा से अच्छी दोस्ती कर ली। लवणम उसका पल्लू पकड़कर ही घूमता था। वह बच्चों के साथ खेतों में जाती, पेड़ पर चढ़कर अमरूद तोड़कर लाती थी। सांप्रदायिक बंधनों से मुक्त होकर हमारे पास आने से उसे पूर्ण स्वतंत्रता मिली थी। परिवार जन की अस्वीकृति के बावजूद भाइयों का अपने पुनर्विवाह के लिए तैयार होना और सांप्रदायिक गुलामी के खिलाफ लड़ने वाले गोराजी के भावों का अनुकरण करने वाले उनके भाई से विवाह, ये सब उनके सोच के बाहर की बात है और उनका सपना सच होने जा रहा है। यह सब सोचकर हैमावती में मानसिक एवं सामाजिक उड़ान शुरू हो गई। वह सामसेवराव को भी पसंद थी। गोरा जी तो पहले से ही राजी थे। पहली नज़र में ही विवाह का निर्णय हो गया। मैंने सत्याग्रह करने का निर्णय लिया था, इसलिए उससे पहले शादी कर देने का निर्णय लिया गया। काकीनाडा में विवाह का रजिस्ट्रेशन और सोशल फंक्शन का आयोजन किया गया। कनकवल्ली में प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी, मद्रास विधानसभा के स्पीकर के रूप में कार्य कर चुके सामाजिक सुधार आंदोलन को प्रोत्साहित कर मद्रास में आंध्र महिला सभा की स्थापना के लिए दुर्गाबाई अम्मा जी को पूर्ण सहयोग देने वाले हमारे परिवार के करीबी व्यक्ति श्री बुलुस सांबमूर्ति जी की अध्यक्षता में विवाह का विदाई समारोह एवं सहपंक्ति भोजन की व्यवस्था हमने की। हैमावती की माँ और बड़ी बहन, गांव के कई बुजुर्ग ये कहकर इस विवाह का विरोध किया कि परंपरा भ्रष्ट हो रही है। मुझे तो लगा कि वे लोग इस विवाह के विदाई को शवयात्रा मान रहे हैं। वे दरवाजे बंद कर अपने घरों में थे। जो कुछ भी हो, हैमावती के भाई गांव के सुधारवादी भाव वाले युवक एकजुट होकर दृढ़ता से इस सभा को और संयुक्त भोजन कार्यक्रम को सफल बनाया। हमारे सास ससुर और ननद साम्राज्यम कनकवल्ली आए। तब हमें श्री वीरेशलिंगम पंतुलु जी की याद आई। चाहे कितने भी अड़चने आए, सुधार आंदोलन आगे बढ़ती ही रहेगी। इसका सबूत हैमावती और सामसेवराव के विवाह के एक बार फिर साबित कर दिया। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.
For more videos, please subscribe to this channel Positive Atheism and activate the bell icon.